आपके स्टोर से सामान ग्राहक तक जटपट पहुँचाने तक बिग ब्लेस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी खुशियों की अपनी दुकान रूस युक्रेन के बीच महीनों से ज़ारी लडाई की चलते ग्लोबल फूड क्राइसिस की स्तिती उत्पन हो गई है इस नई परिस्तिती में दुनिया फूड आइटम्स के लिए भारत की ओर देख रही है ग्लोबल मार्केट में बड़ी डिमांड और अच्छे भाव की चलते डॉलर टम में भारत का प्याज निर्याद 2021-22 के दौरान तीन साल के उच्चतम स्तर पर पहुँच गया है इससे पहले 2021-2021 में भारत ने 380 के लगबग मीलियन डॉलर के प्याज को निर्याद किया था डॉलर टम में प्याज के निर्याद की वैल्यू में ये इजाफा इस तरत्य के बाद भी हुआ है की बॉल्यूम के मामले में निर्याद गिरा है इस दोरान भारत का प्याज निर्यात कम होकर 15.37 लाग तन पर आ गया है वहीं रुपए के लिहाज से भी भारत को प्याज निर्यात में फाइदा हुआ है कम मात्रा में ट्रेड के बार भी रुपए के लिहाज से प्याज निर्यात की वैल्यू में financial year 2021-22 के दोरान बांगलादेश ने भारते प्याज की खरीद और बढ़ा दी इस दोरान बांगलादेश को भारते प्याज का निर्याद साल भर पहले के 5.52 लाक टन से बढ़का 6.58 लाक टन पर पहुँच गया है डॉलर की वेल्यो के हिसाब से देखे तो पिछले financial year में भ श्री लंका और निपार जैसे पडोसी देश भी भारत से पड़ी मात्र में प्याज की खरीदी करते हैं वहीं श्री लंका को भारतिय प्याज का निर्यात अलोच्यव अबदी में 1.44 लाक टन से 12.5 फीसी दी बढ़कर 1.62 लाक टन पर पहुँच गया है वेल्यो के हिसाब स ये 44.19 मिलियन डॉलर के से कम से कम ये 25 फीसी दी बढ़कर 55.33 मिलियन डॉलर हो गया है व्यूरो रिपोर्ट मार्के टाइम्स टीवी दीवी